Hello friends, welcome to study with Crazy Guru. Friends, आज के इस वीडियो में हम लोग DRDO Septem 10 A and A की ओर से जो स्टेनोग्राफर हो गया, एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट हो गया, स्टोर एंड सिक्योरिटी असिस्टेंट हो गया, ड्राइवर, ड्राइवर में क्या जाता है vehicle operator and fire engine driver और फायरमैन, इतने सारे पोस्ट के लिए जो जॉब नोटिफिकेशन दस सौ इकसठ पोस्ट के लिए निकले थे, तो उसी का आज हम लोग एप्टीट्यूड का टेस्ट सीरीज 12 देखने वाले हैं। इससे पहले टेस्ट सीरीज 11 तक अपलोड है और कुछ थ्योरी क्लास भी अपलोड है, उसका प्लेलिस्ट आपको Video Playlist में मिल जाएगा। ओके, तो वहां से आप लोग जाके देख सकते हैं या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। ओके, और इसी तरह ये नहीं है कि केवल एप्टीट्यूड का चल रहा है, रीजनिंग का भी चल रहा है, General Awareness का भी चल रहा है और General English का भी चल रहा है, यानी कि चारों सब्जेक्ट। देखिए 75 क्वेश्चन 75 मार्क्स के पूछे जाएंगे, तो ये कहाँ से आएंगे? एप्टीट्यूड, रीजनिंग, General Awareness और General English से। तो ये चारों, चारों सब्जेक्ट का जो क्लास है वो कंटिन्यू चल रहा है। क्या कंटिन्यू एकदम झमाझम तरीके से चल रहा है। ओके, तो और सभी का अलग अलग प्लेलिस्ट बना हुआ है, उसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो आज हम लोग एप्टीट्यूड का टेस्ट सीरीज 12 देखेंगे। टेस्ट सीरीज इंपॉर्टेंट है क्योंकि क्वेश्चन इसी ज, ज, जैसे इसी प्रकार नहीं, सेम यही क्वेश्चन नहीं रहेगा, लेकिन क्या होगा कि क्वेश्चन का जो पैटर्न है ना वो सेम रहेगा। ओके, तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अब ये मोबाइल नंबर क्यों, देखिए 75 क्वेश्चन 75 मार्क्स के पूछे जाएंगे, जिसमें एप्टीट्यूड, रीजनिंग, General Awareness और General English चारों सब्जेक्ट से पूछे जाएंगे। तो ये चारों सब्जेक्ट का study with Crazy Guru team का अपना एक क्या है, ई बुक है। क्या है? ई बुक है। तो ये ई बुक का प्राइस भी है क्या, देखिए ई बुक का ये मेंटेनेंस चार्ज लिया जाता है मात्र सेवेंटी रुपीज आपसे। कितना? सेवेंटी, सत्तर रुपया में आपको ई बुक प्रोवाइड कराया जाएगा। यही अगर चारों सब्जेक्ट आप मार्केट से लेने जाइएगा तो एक हजार के आसपास आपको रुपया लग जाएगा। ओके, लेकिन हम इसे क्या मात्र सत्तर रुपया में आपको प्रोवाइड करा रहे हैं। और ये ई बुक है जो अपने पास इंग्लिश मीडियम में भी और हिंदी मीडियम, जिस मीडियम में आप एग्जाम देना चाहोगे उस मीडियम में ये ई बुक ले सकते हो। ओके, और पेमेंट कहाँ करना है, मात्र सेवेंटी रुपीज। देखिए हंड्रेड रुपीज था, लेकिन अभी सेवन थर्टी परसेंट डिस्काउंट चल रहा है, ये सत्तर रुपया में मात्र मिल रहा है। और ये कहाँ पेमेंट करना है, तो पेमेंट देखिए seven five six four eight six four four five nine, इसी नंबर पर आपको क्या करना है, पेमेंट करना है। Seven five six four eight six four four five nine, Google Pay, Paytm, PhonePe कुछ भी करना है। और इसी नंबर, यही नंबर व्हाट्सएप पे आपको क्या करना है, वो पेमेंट स्क्रीनशॉट भेजना है, नेम, स्टेट नेम और किस मीडियम के लिए चाहिए और किस पोस्ट के लिए आपने अप्लाई किया है। इस इतने सारे पोस्ट है तो बहुत सारे स्टूडेंट है जो फायरमैन, ड्राइवर, असिस्टेंट या स्टेनोग्राफर, जिस पोस्ट के लिए आपने अप्लाई किया है वो जरूर मेंशन कर दीजिएगा, आपको ई बुक 10 मिनट के अंदर प्रोवाइड करा दिया जाएगा। ओके, और ये देखिए सिलेबस तो सेम है, केवल जेटीओ का अलग है, केवल 40 नंबर का हिंदी और इंग्लिश पूछा जाएगा। बाद बाकी जितने सारे पोस्ट है सबका एप्टीट्यूड, रीजनिंग, General Awareness और General English 75 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ओके, तो आज का हम लोग टेस्ट सीरीज देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर जो पहला है टेस्ट सीरीज का, तो क्या है क्वेश्चन नंबर, ये एप्टीट्यूड का है, तो देखिए क्या है, पांच मजदूर एक चापाकल को 12 दिन में लगाता है, यानी कि एक जो चापाकल एक ही है उसको पांच मजदूर मिलके बारह दिन में ये पूरा चापाकल को सेट करता है। ओके, क्वेश्चन समझ जाइएगा ना तो आंसर ऐसे उड़ा दीजिएगा हवा में। ओके, तो देखिए, तो उस चापाकल को चार दिन में गाड़ने के लिए कितने प्रतिशत अधिक मजदूर की आवश्यकता। देखिए परसेंट में घुस गया, टाइम एंड वर्क का क्वेश्चन है और प्रतिशत में घुस गया, परसेंटेज में घुस गया, इसलिए ना बोला एग्जामिनर आपके साथ खेल जाएगा। तो आपको क्या करना है, खेलने नहीं देना है, आपको स्टडी विथ Crazy Guru के साथ लगातार बने रहना है। और बने कैसे रहना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर नए हैं तो, अगर पुराने हैं तो बस क्लास कंटिन्यू करते रहिए और ई बुक में क्वेश्चन लगाते रहिए। ई बुक में आपका सब्जेक्टिव यानी कि रूल प्लस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी है। ओके, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो देखिए ये बोला है कि पांच मजदूर बारह दिन में एक चापाकल को लगाता है, तो वही चापाकल को चार दिन में लगाने के लिए कितने परसे जो कितने प्रतिशत है अधिक मजदूरों की आवश्यकता होगी। पांच मजदूर तो है ही, कि इसमें कितना ऐड कर देंगे कि वो बारह दिन के बजाय कितना चार दिन में ही अपना काम हो जाए। ओके, तो देखते हैं इसका सॉल्यूशन क्या है। देखिए जब इस तरह के टाइम एंड वर्क का क्वेश्चन रहे और ये परसेंटेज में पूछे तो कैसे है, बारह दिन में एक चापाकल पांच मजदूर गाड़ती है, यानी कि पांच मजदूर मिलके बारह दिन लगा देता है। तो वही चार दिन में एक चापाकल गाड़ने में कितना, यानी कि एक चापाकल को, एक चापाकल को कितना बारह इंटू पाँच ये लग जाएगा। ये एक चापाकल को गाड़ने में जो टाइम है वो ये लग जाएगा। तो टाइम नहीं, जैसे ये टाइम दिया हुआ है बारह दिन और कितना मजदूर लगता है, लेकिन चापाकल को गाड़ने में जो बारह इंटू फाइव इसका टोटल जो वर्क है वो लग जाएगा। तो चार दिन में एक चापाकल को गाड़ने में तो बारह इंटू फाइव एक चापाकल को इतना है, तो चार दिन कितना हो जाएगा ये, यानी कि ट्वेल्व इंटू फाइव ये टोटल हो गया। लेकिन इसमें अगर डिवाइडेड बाय फोर कीजिएगा ना, कैसे करना है सब बताएंगे। तो ये पंद्रह मजदूर चाहिए, कितना पंद्रह मजदूर चाहिए। लेकिन हमको क्या है कि प्रतिशत में पूछा है, तो प्रतिशत में पूछा है ना, तो मजदूरों की संख्या में प्रतिशत में वृद्धि पंद्रह मजदूर चाहिए, लेकिन पांच पहले से ही पर डे काम कर रहा है, तो माइनस फाइव और डिवाइडेड बाई फाइव हो जाएगा ना। माइनस पंद्रह तो ये हो गया, उसके बाद डिवाइड माइनस फाइव और डिवाइडेड बाई फाइव हो जाएगा इंटू हंड्रेड, यानी कि दो सौ परसेंट अधिक मजदूरों की संख्या। अब ये डिवाइडेड बाई फाइव क्यों हो जाएगा, क्योंकि देखिए पहले कितना मजदूर था, पांच मजदूर, और अभी कितना चार दिन में कितना पंद्रह मजदूर चाहिए टोटल। तो पंद्रह मजदूर चाहिए, तो ये पंद्रह टोटल मजदूर है, लेकिन ये माइनस फाइव होगा क्योंकि पहले से पांच काम कर रहे थे, तो ये दस हो गया, डिवाइडेड बाय फाइव हो जाएगा आई इंटू हंड्रेड, तो वही दो सौ परसेंट और मजदूर क्या अधिक चाहिए। ओके, तो ये तो हो गया। उसके बाद अब फोर्टी टू देखते हैं। फोर्टी टू क्या है, देखिए एक चुनाव में दो प्रत्याशी चुनाव लड़ते हैं। कितने, दो प्रत्याशी चुनाव लड़ते हैं। एक उम्मीदवार कुल मतों के 40 परसेंट मत प्राप्त करता, करता है। कितना, एक उम्मीदवार है जो कुल मत है ना उसके 40 परसेंट, मान लीजिए 100 है, 100 में से 100 परसेंट में से वो 40 परसेंट क्या है, 40 परसेंट वो मत प्रदान करता है, परंतु वह दूसरे उम्मीदवार से 300 मत से हार जाता है, लेकिन फिर भी वो क्या होता है, हार जाता है। और ये दो ही प्रत्याशी, याद रखिएगा, प्रत्याशी कितने, दो ही है। और जो पहला उम्मीदवार है जो 40 परसेंट क्या मत प्राप्त करता है, लेकिन वो फिर भी दूसरे उम्मीदवार है उसे 300 मत से हार जाता है। तो कुल मतों की संख्या यानी कि टोटल कितना मत है ये पूछा है। तो देखिए चालीस परसेंट इसको प्राप्त हुआ, तो बाद बाकी साठ परसेंट किसको प्राप्त हो जाएगा, दूसरे वाले को, और चालीस परसेंट इसको है, यानी कि ये 300, फिर भी 300 मत से हारता है, यानी कि 60 में से अगर 40 माइनस करेंगे तो 20 परसेंट is equal to कितना, 300 मत से हारा ना, 20 परसेंट is equal to 300 हो जाएगा। ओके, 300 मत हो जाएगा। लेकिन हमें यहाँ कुल मतों की संख्या पूछा है, कुल वोटर कितना है वो एरिया में ये पूछा है। तो सिंपल हम लोग यहाँ निकाले, देखिए दूसरे उम्मीदवार का प्राप्त कितना 60 परसेंट हो जाएगा, क्योंकि हारने वाला कितना 40 परसेंट लाया है, तो जीतने वाला 60 परसेंट लाएगा। उसके बाद अंतर जो कि 20 परसेंट है, जो कि हमें दिया गया है कि 300 मत से अधिक जीत जाता है, 20 परसेंट is equal to कितना है, 300 है, तो 100 परसेंट is equal to कितना हो जाएगा, मान लीजिए 20 परसेंट तीन सौ है तो 100 बीस पच्चीस सौ इंटू फाइव कर दीजिए, यानी कि 1500 हो जाएगा। सिंपल है, सो सिंपल, अरे सिंपल भाषा में समझिए, 20 परसेंट is equal to कितना 300 है, तो 300 है 20 परसेंट, तो 100 बीस गुने पाँच, इधर भी पाँच हो जाएगा परसेंट, यानी कि 100 परसेंट is equal to इधर भी थ्री हंड्रेड इंटू फाइव, यानी कि पंद्रह सौ टोटल ये हो जाएगा। पंद्रह सौ मत मत है, वोट है जो इस इलाका में, कितना पंद्रह सौ मत है जो इस इलाका में है। ओके, तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। ओके, यानी यहाँ पे पंद्रह सौ वोटर था, जिसमें से कि फोर्टी परसेंट कौन ला रहा है, फोर्टी परसेंट तीन गुना छः सौ मत ला, ला रहा है जो हारने वाला वो है, और नौ सौ मत वो सिक्सटी परसेंट ला रहा है कौन, जो जीता है वो, तब ना छः सौ प्लस तीन सौ यानी कि तीन सौ मतों से ये विजय हुआ। ओके, तो ऐसे भी मतलब क्वेश्चन को एकदम एकदम प्रैक्टिकल व्यू में देखना है। किस व्यू में, प्रैक्टिकल व्यू में। सेकेंड मेथड भी है, तो सेकेंड मेथड क्या है, माना कि कुल मतों की संख्या एक्स मान लेंगे, तो जीतने जो जीतने वाला है साठ परसेंट लाया, हारने वाला फोर्टी परसेंट है, तो दोनों का अंतर हमें दिया हुआ है तीन सौ, क्योंकि तीन सौ मतों से ये जीता है ना दूसरा आदमी, तो एक्स का सिक्सटी परसेंट माइनस एक्स का फोर्टी परसेंट, तो एक्स का twenty percent is equal to three hundred, तो एक्स का ट्वेंटी परसेंट यानी कि तीन सौ गुने हंड्रेड डिवाइडेड बाई ट्वेंटी यानी कि कितना हो जाएगा पंद्रह सौ ये हो जाएगा। ओके, तो सेकेंड मेथड भी आप लोग देख सकते हैं। उसके बाद अगला देखते हैं, मुकेश के पास सोहन से दोगुना धन है तथा सोहन के पास पंकज से पचास परसेंट अधिक धन है, यदि तीनों का औसत धन ग्यारह हजार है तो मुकेश के पास कितना धन है। ओके, तो ये पूछा है। देखिए तीनों का औसत कितना है, ग्यारह हजार है, तो टोटल कितना हो जाएगा, तीनों का है तो ग्यारह हजार इंटू थ्री यानी कि तैतीस हजार रुपया टोटल इसके पास क्या है, औसत नहीं टोटल धन है, औसत कितना ग्यारह हजार है। मान लीजिए आपके पास औसत ए, एक के पास एक ग्यारह हजार है तो तीन के पास इंटू थ्री हो जाएगा, यानी कि तैतीस हजार रुपया टोटल हो गया। ओके, लेकिन यहाँ पे कुछ दे दिया है, जो मुकेश के पास सोहन से दुगना है और सोहन के पास जो है पंकज से पचास परसेंट अधिक है, तो मुकेश के पास कितना धन होगा ये पूछा है। तो सबसे पहले ये जो देख रहे हैं ना, जो हम बताए थे तीनों का औसत कितना ग्यारह हजार है, तो तीनों व्यक्ति का धन का योग कितना हो जाएगा, ग्यारह गुने यानी तैंतीस हजार हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन में ये है कि सबसे पहले लास्ट में हम परसेंट वाला के देखेंगे, जो पंकज का जो है पचास परसेंट जो सोहन के पास है, जो पंकज से पचास परसेंट अधिक है, तो सबसे पहले नीचे वाले पंकज को हम मान लेंगे एक्स है, क्या है पंकज का एक्स है, तो सोहन के पास कितना हो जाएगा, इससे पचास परसेंट एक्स है तो एक्स में जुट जाएगा ना, एक्स का फिफ्टी परसेंट जुट जाएगा, तो यही एक्स प्लस फिफ्टी परसेंट यानी कि थ्री एक्स बाई टू हो जाएगा किसके, सोहन के पास। सोहन के पास भी देख लीजिए, मान लीजिए पंकज के पास एक्स है, ये पंकज के पास एक्स है तो फिफ्टी परसेंट अधिक सोहन के पास होगा। उसके बाद मुकेश के पास सोहन से दो गुना है, यानी टू इंटू सोहन का कितना है three x divided by two है, तो three x divided by into two कर देंगे तो ये किसके, मुकेश के पास हो जाएगा, तो two into three x divided by two ये क्या हो जाएगा, ये मुकेश के पास हो जाएगा। ओके, तो ये थ्री एक्स आ जाएगा, ये दो से दो कटा यानी कि थ्री एक्स किसके, मुकेश के पास है, और सोहन के पास कितना है, three x, three x divided by two है, और पंकज हम लोग माने ही थे एक्स है, तो तीनों को अगर ऐड करेंगे तो योग यानी तैंतीस हजार के बराबर हो जाएगा। तीनों को ऐड करेंगे, जो थ्री एक्स ये मुकेश के पास प्लस सोहन के पास और प्लस किसको करेंगे, ये पंकज के पास, तो ये टोटल कितना हम लोग निकाल चुके हैं तैंतीस हजार, तो तैंतीस हजार के बराबर हो जाएगा। यहां से हम लोग इजीली क्या करेंगे, एक्स का वैल्यू निकालेंगे, क्या एक्स का वैल्यू निकालेंगे, तो एक्स का वैल्यू निकालेंगे तो ये कितना आ जाएगा, देखिए छह हजार आ जाएगा। ये सब कैलकुलेट करने का जिम्मेदारी आपके ऊपर है, क्या करना है, वीडियो को रोकना है, उसके बाद कैलकुलेशन करना है। ओके, तो ये जिम्मेदारी आपके ऊपर है। तो x का वैल्यू यहाँ पे आप लोग इजीली निकाल सकते हैं, कितना छः हज़ार हो जाएगा। ओके, और तैंतीस हज़ार ये किसका हो जाएगा, इसका हो जाएगा। तो तैंतीस हज़ार टोटल था और x का वैल्यू यानी कि छः हज़ार हो गया। लेकिन हमें क्या पूछा है, क्वेश्चन क्या पूछा है, जो मुकेश के पास कितना धन है, तो टोटल मुकेश के पास धन है जो यहाँ हम लोग निकाल चुके थे ना थ्री एक्स, और एक्स केवल हम लोग पंकज का धन निकाले, क्या पंकज का धन निकाले, तो थ्री एक्स यानी कि थ्री इंटू मुकेश के पास कितना, थ्री इंटू एक्स यानी कि थ्री इंटू सिक्स थाउजेंड यानी कि अठारह हजार रुपया यानी इसके किसके पास है, मुकेश के पास है, और सोहन के पास छह हजार। और वही हमसे पूछ देता क्या, ये भी पूछ सकता है सोहन के पास बताइए, तो यहाँ three x divided by two है ना, तो three into six hundred, six thousand thousand यानी हजार है ना, डिवाइडेड बाई टू यानी कि ये सोहन का निकल जाता। जो क्वेश्चन पूछेगा वो आपको आंसर देना, इसलिए ना बोले क्वेश्चन को एकदम खोल के रख देना है। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्या है, फोर्टी फोर। फोर्टी फोर क्या है, एक कार को क्या है, देखिए फोर्टी फोर, एक कार को एक लाख चाल चालीस हजार रुपये में बेचने पर पाँच परसेंट की हानि होती है, यानी कि एक लाख चालीस हजार रुपया में बेचने पर क्या होता है कि पाँच परसेंट की हानि होती है, और वही बारह परसेंट के लाभ बेचने पर कितना में बेचा जाएगा ये पूछा है, यानी कि इतना रुपया में बेचा ना कार को तो पाँच परसेंट हानि हुआ, अगर वही बारह परसेंट के लाभ पर बेचा जाएगा तो कितना रुपया में इस कार को बेचा जाएगा ये पूछा है। तो सबसे पहले हम लोगों को क्या करना है, क्रय मूल्य निकाल लेना है, यानी कि वो कार को खरीद के कितना रुपया में लाया। ये ऐसा क्वेश्चन है ना जो एक बार दे दिया जाए जितना में बेचेगा तो इतना परसेंट लाभ होगा, और दूसरा परसेंटेज दे देगा उसी का क्या रियल जो प्राइस है वो पूछेगा। तो क्या करना है, जो रियल क्रय मूल्य है कितना में वो खरीद के लाया है वो अपने को जानना है। तो कैसे जानेंगे, तो देखिए पाँच परसेंट हानि से यानी कि पंचानवे परसेंट हो जाएगा, लेकिन ये फार्मूला है क्रय मूल्य निकालने hundred divided by hundred minus five, यानी ये देखिए ये हंड्रेड डिवाइडेड बाई पंचानवे ये फार्मूला होता है ना, इंटू जितना रुपया दिया एक लाख चालीस हजार ये हो गया ना। अगर यही लाभ दिया रहता ना तो ये ऊपर ऐड हो जाता, अगर यही माइनस है तो नीचे ये माइनस में हो जाएगा, लाभ रहेगा तो ऊपर वाला में। सिंपल भाषा में समझिए, एक सौ डिवाइडेड बाई एक सौ कर लीजिएगा, अगर लाभ दिया रहेगा तो ऊपर प्लस में एक्स हो जाएगा, अगर माइनस दिया रहेगा तो नीचे में एक्स हो जाएगा माइनस में। क्यों होगा, थ्योरी क्लास बताएंगे तो उसमें एकदम खोल के रख देंगे। ओके, अभी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो ये है पूरा क्वेश्चन को जो थ्योरी है उसको खोल के रख देंगे, टेंशन मत लीजिए। उसके बाद देखिए एक लाख चालीस हजार, ये जो इंटू एक्स जो रियल प्राइस दिया रहेगा ना वो एक्स हम लोग मान लेंगे। तो यहाँ क्रय मूल्य कितना है, तो क्रय मूल्य कितना ये निकल के आ जाएगा। जो क्रय मूल्य निकालने का ये ट्रिक है, तो एक सौ में से पाँच पंचानवे यानी कि एक सौ डिवाइडेड बाई पंचानवे आ इंटू एक लाख चालीस हजार यानी कि एक लाख सैंतालीस हजार तीन सौ अड़सठ दशमलव चार रुपया इसका क्या है, क्रय मूल्य है। लेकिन बारह परसेंट लाभ पे इसका, तो बारह परसेंट लाभ पर इसका इंटू, जैसे ये टोटल वैल्यू है, मान लीजिए इसको x मान लेते हैं, तो x मान लेते हैं, x का क्रय मूल्य बारह परसेंट है यानी कि एक सौ बारह और डिवाइडेड बाई हंड्रेड नहीं होता है, तो वही ना किया है एक सौ बारह जो एक सौ में जुट जाता है ना, प्लस बारह जो बताए थे एक सौ में बारह ऊपर जुटेगा और डिवाइडेड बाई हंड्रेड क्योंकि लाभ हुआ है, तो यहाँ से हम लोग इसका रियल वैल्यू निकाल लेंगे, तो ये रियल वैल्यू कितना आ जाएगा एक लाख पैंसठ हजार बावन दशमलव छः रुपया होगा, तब बारह परसेंट का ये लाभ कमाएगा। ओके, तो ये लाभ हो गया। तो और सेकेंड मेथड भी इसका हम लोग देखते हैं। देखिए पंचानवे परसेंट is equal to एकदम सिंपल तरीका है, ninety five percent is equal to कितना हो जाएगा एक लाख चालीस हजार, तो एक परसेंट is equal to ये पंचानवे नीचे जाए एक लाख चालीस हजार डिवाइडेड बाई नाइन्टी फाइव हो जाएगा। तो बारह परसेंट लाभ, ये तो पंचानवे परसेंट क्यों हुआ, क्योंकि पाँच परसेंट नुकसान हुआ, तो एक सौ माइनस पाँच यानी कि पंचानवे परसेंट हो गया, पाँच परसेंट नुकसान का ये प्राइस दिया हुआ है, तो एक सौ बारह परसेंट है तो एक सौ बारह है यानी कि इतना इंटू एक सौ बारह हो जाएगा, ये इसका रियल प्राइस आ जाएगा एक सौ बारह, क्योंकि एक सौ बारह परसेंट एक परसेंट is equal to कितना एक लाख चालीस हजार डिवाइडेड बाई नाइन्टी फाइव है, इंटू एक सौ बारह करेंगे तो एक सौ बारह परसेंट एक परसेंट ये है तो एक सौ बारह परसेंट इंटू एक सौ बारह कर देंगे तो ये रियल वैल्यू आ जाएगा। ओके, तो ये हो गया सेकेंड मेथड। अब क्या है, हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, एक आदमी दस हजार रुपए की एक भाग को पांच परसेंट तथा शेष भाग को छह परसेंट पर निवेश करता है। यानी कि एक आदमी है जो दस हजार रुपए को एक भाग को पांच परसेंट पर तथा शेष को छह परसेंट पर निवेश करता है, तो पांच परसेंट पर निवेश धनराशि छह परसेंट पर निवेश धनराशि का कितना, इतना seventy six point five zero रुपया अधिक उत्पा जो उत्पादन देती है। जो पाँच परसेंट का निवेशित राशि है ना, निवेशित राशि है, वो छः परसेंट पर निवेशित राशि से कितना छिहत्तर दशमलव पचास रुपया अधिक जो उत्पादन देती है। तो छः परसेंट पर निवेशित राशि पूछा है। क्वेश्चन समझिए, क्वेश्चन समझ जाइएगा ना तो ये सब क्वेश्चन यो उड़ा दीजिएगा कि यो हवा में उड़ा दीजिएगा। कैसे? तो देखिए दस हजार रुपये की राशि है, दस रुपए के राशि का एक भाग क्या करता है कि पांच परसेंट पर वो निवेश करता है और दूसरा भाग है जो छह परसेंट पर, मतलब दो पार्ट में वो बांट दिया है। और ये पूछा है कि ये बोल दिया है जो पांच परसेंट जो निवेशित राशि है ना वो छह परसेंट की निवेशित राशि से छिहत्तर दशमलव पाँच मतलब पचास पैसा है रुपया है जो अधिक उत्पादन देता है। जो कौन पाँच परसेंट मान लीजिए एक मंथ में पाँच परसेंट की जो निवेशित राशि है वो छः परसेंट से कितना छिहत्तर दशमलव छः जो इतना छिहत्तर दस seventy six point five zero रुपया है वो अधिक देती है। तो हमसे क्या पूछा है छः परसेंट पर निवेशित राशि यानी कि दस हजार रुपया में से छः परसेंट पर कितना ये जो आदमी है निवेश किया है ये पूछा है। तो इसको हम लोग एक्स मान लेंगे। सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले जो माना कि छः परसेंट पर निवेशित राशि एक्स है तो पाँच परसेंट पर कितना हो जाएगा, दस हजार में से क्या माइनस एक्स करेंगे तो ये कितना पाँच परसेंट पर हो जाएगा। तो उसके बाद क्या है कि दोनों का जो अंतर है वो क्या है, मान लीजिए एक साल, मान लीजिए महीना जो भी है, ये मान लीजिए मंथ ही मान लेते हैं, दोनों का छः परसेंट और फाइव परसेंट और माइनस छः परसेंट पर है जो कितना seventy six point seventy six point five zero रुपये का अंतर है। तो दोनों का अंतर यानी कि हम लोगों ने यहाँ मान चुके हैं कितना, ये जो पाँच परसेंट पर है कितना, इसका जो ये हंड्रेड इतना रुपया है तो इसका पाँच परसेंट है ये हो जाएगा माइनस एक्स का जो एक्स माने थे छः परसेंट वाले एक्स का छः परसेंट, छः बट्टे हंड्रेड, छः परसेंट को हम लोग लिख सकते हैं ना छः डिवाइडेड बाई एक सौ। ओके, तो यही यहाँ पे और यही पाँच परसेंट को पाँच डिवाइडेड बाई एक सौ लिखा है। लिखने का जो तरीका है वो थोड़ा अलग है, वो कारण अलग दिख रहा है। Is equal to कितना है, दोनों का अंतर हमें दिया गया है seventy six point five zero okay रुपया। तो यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, कैलकुलेट करके एक्स का मान इजीली निकाल लेंगे। और वही हमसे पूछा है जो छः परसेंट का निवेशित निवेशित राशि एक्स माने थे ना, तो यही ना हमसे पूछा है, बताइए जो छः परसेंट पर है वो निवेशित राशि कितना है। तो ये कैलकुलेशन का पार्ट आपका है, कैलकुलेट करके एक्स का मान निकाल लेना है। एकदम रोक के वीडियो और तब कैलकुलेट करना है, अभी से कैलकुलेट कैलकुलेशन का पार्ट है वो करते जाना है, नहीं तो बाद में वहाँ एग्जाम हॉल में धुआं धुआं दिखेगा। ओके, तो कितना हो जाएगा, अड़तीस सौ पचास रुपया है जो छः परसेंट पर है, और पाँच परसेंट पे कितना है, पाँच परसेंट पर दस हजार में से जो अड़तीस सौ पचास माइनस कीजिएगा वो कारण, वही कारण है जो इससे जो छिहत्तर दशमलव पाँच जीरो है पाँच परसेंट वाला अधिक देता है, क्योंकि राशि उसका अधिक है। ओके, जो निवेश करने का पाँच परसेंट वाला है वो अधिक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। देखिए फोर्टी सिक्स, ए बी एक व्यवसाय में साझेदार है और उनके लाभों में चार अनुपात पाँच के अनुपात में बांटते हैं। ए और बी का जो कोई व्यवसाय कर रहा है उसका जो लाभ का अनुपात है, जो लाभ मिलता है वो चार अनुपात पाँच में क्या विभाजित करता है। अंततः हुए अपने व्यवसाय में सी को शामिल कर लेता है और क्या है कि बाद में वो अंततः क्या करता है, बाद में सी को भी शामिल शामिल कर लेता है, तब उसका लाभ परसेंट घटेगा तो नया लाभ प्रतिशत कितना हो जाएगा, दो अनुपात तीन अनुपात एक के अनुपात में बांटने का निर्णय लेता है। यानी कि पहले जब दोनों था तो चार अनुपात पाँच, फोर अनुपात फाइव में था, फोर रेशियो फाइव में था, लेकिन जैसे ही वो व्यवसाय सी मतलब सी को भी शामिल करता है ना, तो ये ratio two ratio three ratio one, दो अनुपात तीन अनुपात वन के अनुपात में निर्णय लेता है बांटने का। तदनुसार सी को शामिल करने से करने के लिए ए और बी कितने प्रतिशत का अनुपात छोड़ना पड़ता है, यानी कि कितने प्रतिशत, यहाँ भी अनुपात पूछा है, यानी कि पहले चार अनुपात पाँच था, उसके बाद नया जो सी शामिल हुआ तो दो अनुपात तीन अनुपात वन में ये नया अनुपात बना लाभ का। अब ये पूछा है कि जे कितना अनुपात दोनों को जो पहले ए और बी है सी शामिल होने पर छोड़ना पड़ेगा, ये अनुपात पूछा है। जब इस तरह के क्वेश्चन आए ना, इसलिए ना बोल रहे हैं एकदम झमाझम अच्छा अच्छा क्वेश्चन इसमें लाया गया है। तो सबसे पहले हम लोग मान लेंगे कि कुल लाभ क्या रुपया है, एक्स रुपया है, तो ए भाग में पहला भाग में है चार है, यानी कि four x divided by five, five nine क्यों होगा, तो फोर पर फाइव प्लस फोर यानी कि टोटल नाइन है ना। यहाँ पे देखिए पहला जो अनुपात है फोर फोर रेशियो फाइव है ना, चार अनुपात पाँच है ना, तो ये नाइन हो जाएगा टोटल। तो वही जो एक को निकालते हैं तो four x divided by nine हो जाएगा। वही बी का भाग का five x divided first ratio जिस टाइम सी नहीं था उस टाइम का ये रेशियो है, five x divided by nine हो जाएगा। सी के शामिल होने के बाद ए का भाग क्या हो जाएगा, तो सी के साथ टोटल कितना हो जाएगा, टू थ्री और वन ऐड करेंगे सिक्स हो जाएगा। तो और कितना है ए का कितना हो जाएगा दो, यानी कि two x, two x divided by six यानी कि एक्स बाई थ्री लिख सकते हैं। उसी तरह बी है तो टू रेशियो थ्री है तो थ्री एक्स डिवाइडेड बाई यानी कि एक्स बाई टू हो जाएगा। उसके बाद वन है तो वन यानी कि एक्स वन एक्स को एक्स लिख एक्स बाई सिक्स हो जाएगा, तो एक्स बाई सिक्स हो गया। ओके, ये हो गया। उसके बाद क्या है कि ये हमसे पूछा है कि सी को शामिल होने से पहले अगर मान लीजिए सी को शामिल कर लिया जाता है तो ए और बी का कितना अनुपात, जो अनुपात है लाभ का अनुपात है वो छोड़ना पड़ता है। तो दोनों में माइनस कर लेंगे। पहले ए का कितना था फोर एक्स बाई नाइन था और बाद में कितना एक्स बाई थ्री हो गया। उसके उससे पहले बी का कितना था फाइव एक्स माइनस नाइन था और बाद में कितना हो गया एक्स बाई टू हो गया। तो दोनों का ये क्या करेंगे सिंपल इस तरह के क्वेश्चन, तो फोर एक्स ए ए का ये आ जाएगा, माइनस करेंगे four x by nine minus x by three ये हो गया, और बी का देखिए five x by nine minus x by two हो जाएगा, ये बी हो गया, ए और बी हो गया। तो क्या है ए और बी अनुपात है तो एक्स बाई नाइन हो गया, एक्स बाई नाइन और ये एक्स बाई एटीन हो गया, तो एक्स बाई नाइन और एक्स बाई एटीन यानी कि टू एक्स डिवाइडेड बाई, इसको अगर इधर उधर क्रॉस करके कीजिएगा ना, ये सब अनुपात का है, थ्योरी क्लास में सब बताएंगे, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो ये कितना, इसको हम लोग लिख सकते हैं टू, ये पूरा को टू एक्स रेशियो एक्स के रूप में, तो ये कितना एक्स हटाए हटेगा तो टू रेशियो वन इसका आंसर आ जाएगा, जो कि कहाँ पे है टू रेशियो वन बी में दिया गया है। ओके, तो बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है।
सिक्सटी बच्चों, साठ बच्चों की एक कक्षा में पच्चीस परसेंट लड़कियां हैं। देखिए क्वेश्चन में ही आंसर दे देता है, साठ में से पच्चीस परसेंट क्या है, लड़की है। पहले हम लड़की का संख्या निकालेंगे, इनमें से इनमें से बीस परसेंट लड़के और बीस परसेंट लड़कियां पिकनिक पे, यानी कि टोटल लड़के और लड़कियां का जो संख्या निकलेगा ना उसमें से क्वेश्चन समझिए, क्वेश्चन क्या पूछा है, इनमें से यानी कि जो लड़का का संख्या रहेगा उनमें से बीस परसेंट लड़के और जो लड़कियों की संख्या निकलेगा उसमें से बीस परसेंट लड़कियां पिकनिक पर गए, तो ज्ञात कीजिए कि उस कक्षा में कितने प्रतिशत बच्चे पिकनिक पे गए, यानी कि टोटल स्टूडेंट है जो संख्या पूछा है कितने स्टूडेंट है जो पिकनिक पे गए। तो ऐसा क्वेश्चन रहेगा ना, तो सबसे पहले ये फर्स्ट वाले को पकड़ेंगे कि लड़कियों की संख्या साठ का पच्चीस परसेंट हम लोग निकालेंगे। तो ये लड़कियों की संख्या देखिए साठ का ये जो कक्षा में लड़कियों की संख्या साठ का पच्चीस परसेंट है ना, तो ये पंद्रह टोटल साठ में से पंद्रह क्या है लड़कियां है, तो लड़कों की संख्या माइनस कर दीजिएगा तो फोर्टी फाइव, सिक्सटी में से टोटल माइनस कीजिएगा तो पंद्रह माइनस कीजिएगा तो कितना फोर्टी फाइव क्या आ जाएगा, लड़कों की संख्या आ जाएगा। तो अब क्या बोला है क्वेश्चन में, इनमें से लड़के और लड़कियां में से बीस परसेंट है जो क्या है और बीस परसेंट लड़कियां और लड़का पिकनिक पे गए हैं, तो कक्षा में से कितने प्रतिशत पिकनिक पे गए हैं ये है। तो पहले हम लोग ये ज्ञात कर लेंगे कि टोटल लड़कों की संख्या कितना, यानी कि टोटल पैंतालीस है, पैंतालीस का अगर हम बीस परसेंट निकालेंगे तो ये लड़कों की संख्या क्या निकल जाएगा जो पिकनिक पे गए हैं, यानी कि नाइन हो जाएगा, ये पैंतालीस का बीस परसेंट नाइन हो गया। उसके बाद वही लड़कियों की संख्या पंद्रह में से बीस परसेंट यानी कि पंद्रह divided by one by five, one by five के बीस बाई बीस परसेंट को ट्वेंटी बाई हंड्रेड लिख सकते हैं, तो एक शून्य से एक शून्य यानी कि वन बाई फाइव इसको हम लिख सकते हैं, यानी कि तीन लड़कियां और नौ लड़के गए हैं, यानी टोटल पूछा है तो टोटल, और उसके बाद टोटल केवल ये देखिए क्वेश्चन याद रखिएगा बीस और बीस मार के ये आ जाइएगा, गलत होगा, एकदम गलत होगा, क्योंकि देखिए कितने प्रतिशत बच्चे पिकनिक पे गए हैं, कितने प्रतिशत में पूछा है, तो परसेंटेज निकालना पड़ेगा ना। तो ये तो ट्वेल्व है, ट्वेल्व बच्चे टोटल हमारे गए हैं, ट्वेल्व मान लीजिए अगर मार के आ जाते हैं, ट्वेल्व तो इसमें नहीं है लेकिन ऑप्शन में दे सकता है, तो वो गलत होगा। तो हम लोगों को क्या करना है कि यहाँ परसेंट निकालना है, तो परसेंट यानी कि ट्वेल्व गए हैं और परसेंट निकाले के टोटल कितने गए हैं वो, और टोटल कितने में से, तो साठ में से कितने गए हैं ना, तो साठ इंटू हंड्रेड करेंगे तो हुआ कितना बीस परसेंट, इसका आंसर हो जाएगा। तो इसका आंसर जो फार्मूला था मतलब टोटल कितने गए, बारह गए, और बारह गए और कितने में से, साठ में से, साठ में से और कितने प्रतिशत निकाला यानी कि इंटू हंड्रेड कर देंगे, तो यही इसका जो कैलकुलेशन का पार्ट है वो कीजिएगा तो कितना आ जाएगा ट्वेंटी परसेंट जो स्टूडेंट है वो पिकनिक पे गए हैं, कितने ट्वेंटी परसेंट, इसका आंसर ए हो जाएगा। ओके चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है, क्या है अगला क्वेश्चन। देखिए चालीस किलोमीटर एवं पचास किलोमीटर की चाल से कोई दो कारें एक ही दिशा में गति गतिमान है, क्या गतिमान है, कितने घंटे के पश्चात ये कार्य अठारह किलोमीटर की दूरी, यहाँ दूरी दे दिया है और ये घंटा समय पूछा है, यानी कि देखिए चाल इजकल टू दूरी बटे समय होता है ना, तो यहाँ हमको दूरी दे दिया है और समय, समय हमसे पूछा है, चाल दिया गया है। चाल कैसे निकालना है, दो गाड़ी है, दो गाड़ी एक 40 किलोमीटर के पर आवर की स्पीड से चलता है, एक 50 किलोमीटर, तो दोनों अगर एक ही दिशा में जा रहा है, ये नहीं विपरीत दिशा में, देखिए एक ही दिशा में गतिमान है, ये इंपॉर्टेंट है, एक ही दिशा में बोले ना तो एक दिशा में अगर गतिमान है तो दोनों का चाल का जो है कितना हो जाएगा, दोनों माइनस हो जाएगा, यानी कि एक 50 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल रहा है, एक 40 किलोमीटर, दोनों माइनस हो जाएगा, यानी कि 10 किलोमीटर पर आवर के स्पीड से ये चल रहा है। कितना, 10 किलोमीटर पर आवर के स्पीड से चल रहा है। ये चाल निकल गया, दोनों का अंतर है, जो चालों का अंतर है वो निकल गया, यानी कि ये चाल हो गया। और हमें समय नहीं दिया गया, समय जैसे चाल is equal to दूरी बटे समय होता है, चाल is equal to दूरी बटे समय, तो समय नहीं है, चाल निकाल लिए, दोनों का अंतर कितना 10 किलोमीटर पर आवर है और दूरी 18 किलोमीटर दे दिया है, तो हम लोग यहाँ से सिंपल समय निकाल सकते हैं, समय निकाल सकते हैं ना, तो समय is equal to दूरी बटे चाल, दूरी कितना क्वेश्चन में ही दे दिया है, कितना पूछा है 18 किलोमीटर, दोनों का डिस्टेंस है जो 18 किलोमीटर का होना चाहिए कितने घंटे बाद, और जो चाल का अंतर है वो भी हमें पता है 10 किलोमीटर है। ऐसा क्वेश्चन है ना तो अंतर निकाल लीजिएगा, एक ही दिशा में है तो माइनस होगा, अगर विपरीत दिशा रहता तो यहाँ प्लस हो जाता। ओके, तो ध्यान रखिएगा ये सब जो ट्रिक है ये सब हमेशा याद रखिएगा। तो यहाँ अठारह डिवाइडेड बाय टेन कीजिएगा तो वन पॉइंट एट यानी कि एक दशमलव आठ घंटे बाद है दोनों के जो बीच का गैप रहेगा वो अठारह किलोमीटर के बीच का रहेगा। ओके, कितना एक दशमलव आठ घंटा कहाँ है, ऑप्शन डी में इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए फोर्टी नाइन, एक 20 मीटर लंबे तार को इस प्रकार काटा जाए कि तार को एक टुकड़ा तार के दूसरे टुकड़े की लंबाई के दो बटे तीन गुना हो जाए, यानी कि एक बीस बटे एक बीस मीटर की लंबी तार वायर है, इसको इस प्रकार काटा जाए कि एक टुकड़ा दो, दो टुकड़ा में काटा जाता है, एक टुकड़ा दूसरे टुकड़े के दो बटे तीन गुना हो जाए, तो तार की लंबे टुकड़े की लंबाई यानी कि जो ल, सबसे लंबा टुकड़ा है उसकी लंबाई पूछा है। तो ये बीस मीटर का जो लंबाई है इसको दो भाग में काटेंगे, एक भाग मान लीजिए एक्स है तो दूसरा कितना हो जाएगा टू बाई थ्री एक्स हो जाएगा। Okay, two by three x हो जाएगा। तो क्या है कि देखिए माना कि पहले टुकड़े की लंबाई जो हम पहले बताए हैं, ऐसे सॉल्यूशन देखते हैं एक्स मीटर है, तो दूसरे क्वेश्चन में ही दे दिया ये टू बाई थ्री एक्स के बराबर हो जाएगा, और दोनों का जो अगर दोनों ऐड करेंगे x plus two x by three, तो ये टोटल कितना बीस मीटर के बराबर हो जाएगा। तो यही ना यहाँ पे जो इक्वेशन बना दे x plus two x by three बीस मीटर, यहाँ से हम लोग एक्स का वैल्यू निकाल सकते हैं, तो एक्स का वैल्यू कितना बारह मीटर आ जाएगा। तो यही ना सबसे बड़ा लंबा, देखिए अगर यही थ्री बाई टू रहता तो ये हो जाता, लेकिन टू बाई थ्री है यानी कि जीरो पॉइंट समथिंग में चला जाएगा, वो कारण ये जो दूसरा टुकड़ा है वो छोटा रहेगा, सबसे लंबा टुकड़ा एक्स वाला रहेगा, जो सबसे लंबाई है वो लंबाई टुकड़ा एक्स वाला, तो एक्स का वैल्यू आ जाएगा जो कि बारह मीटर सबसे लंबा टुकड़ा रहेगा, पहला बारह है तो दूसरा कितना आ जाएगा आठ आ जाएगा।
रख के भी एक्स का वैल्यू ट्वेल्व है तो two by three into x, x का वैल्यू अगर ट्वेल्व डालते हैं तो ये चार यानी कि आठ मीटर हो जाएगा, ये छोटा टुकड़ा हो जाएगा और बड़ा कितना बारह हो जाएगा। तो आंसर इसका क्या हो जाएगा, बारह मीटर कहाँ पे है, सी में दिया गया है, जो कि सही उत्तर हो जाएगा। ओके, उसके बाद देखिए अगला क्या है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, दो सौ चालीस घन सेंटी घन मीटर मिश्रण में जल और ग्लिसरीन का आयतन एक अनुपात एक वन रेशियो वन रेशियो थ्री के अनुपात में है। अनुपात कितना है, एक अनुपात थ्री के अनुपात में है। इसमें कितना और जल मिला, मिलाया जाए घन सेंटीमीटर में कि नए मिश्रण का मिश्रण जो है जल और ग्लिसरीन का अनुपात है दो अनुपात थ्री के अनुपात में हो जाएगा। ये देखिए क्वेश्चन समझिए, 240 घन सेंटीमीटर की जो मिश्रण है उसमें से जो जल और ग्लिसरीन रिन है, है ग्लिसरीन है उसका जो रेशियो है वन रेशियो थ्री में है। तो इसमें से कितना जल और मिलाया जाए कि इसका रेशियो बढ़ के दो टू रेशियो थ्री में हो जाए। कितना, केवल जल मिलाना है, क्या ग्लि ग्लिसरीन नहीं मिलाना है, क्या ग्लिसरीन नहीं मिलाना है, केवल जल मिलाना है। ओके, तो याद रखिएगा। तो जब ऐसे क्वेश्चन पूछा जाना तो क्या करना है, सबसे पहले मिश्रण किसका, पानी का अनुपात का निकाल लेना है। तो मान लीजिए यहाँ पे क्या है, एक रेशियो, ये वन रेशियो थ्री और कितना दो सौ चालीस घन मीटर दिया दिया गया है। तो पानी का मिश्रण, जो मिश्रण में पानी का कितना वन, वन रेशियो थ्री है, जहाँ वन पानी और थ्री क्या है ग्लिसरीन है, तो ग्लिसरीन है तो क्या हो जाएगा वन डिवाइडेड बाई पानी निकालते हैं क्योंकि पानी वन है, one plus three into total कितना दो सौ चालीस घन मीटर इसका दिया गया है, घन सेंटीमीटर क्यू, ये जो, जो घन सेंटीमीटर, ये देखिए घन सेंटीमीटर है ना, ये सेंटीमीटर का क्यू दिया गया है। तो यहाँ पे हम लोग सिंपल ये पानी का मिश्रण निकाल लिए जो कि साठ सेंटीमीटर क्यू आ गया। ओके, तो इसमें से नए मिश्रण जो मिलाने वाली है वो कितना हो जाएगा, साठ ये है, तो साठ में हम लोग मान लेंगे कि नया मिश्रण एक्स सेंटीमीटर मिलाएंगे, कितना साठ एक्स सेंटीमीटर से साठ प्लस एक्स ये क्या हो जाएगा, पानी हो जाएगा। ग्लिसरीन कितना हो जाएगा, तो ये एक सौ अस्सी, मतलब साठ सेंटीमीटर दो सौ चालीस में से सपोज मान लीजिए दो सौ चालीस घन, घन सेंटीमीटर है तो ये साठ सेंटीमीटर क्या पानी है, तो दो सौ चालीस में से साठ जाएगा तो एक सौ अस्सी क्या हो जाएगा इसमें ग्लिसरीन का हो जाएगा। ओके, तो ग्लिसरीन कितना एक सौ अस्सी लीटर हो जाएगा, तो एक सौ अस्सी है तो ये साठ बटे एक सौ अस्सी हो गया, ये पहलू का रेशियो है। तो इसमें से हम लोग क्या पूछा है, जो नए पानी का मिलाने पे ये रेशियो को कितना दो रेशियो, जो दो ratio three, two ratio three है, दो अनुपात तीन है, इस रेशियो में बनाना है। तो साठ में पानी ही केवल मिलाना है, ऊपर पानी है तो प्लस एक्स करेंगे, आ, एक सौ चालीस तो ग्लिसरीन वही रहेगा ना, क्योंकि यहाँ ग्लिसरीन में छेड़ने के लिए नहीं बोला है, तो कैसे हम छेड़ देंगे इसमें, तो पानी में साठ में ही मिलाएंगे। तो यहाँ से हम लोग एक्स का जो नया अनुपात है वो निकाल सकते हैं, ये कैलकुलेशन का पार्ट है जो कि साठ सेंटीमीटर क्यू ही आएगा। ओके, तो ये आंसर हो जाएगा साठ सेंटीमीटर क्यू कहाँ है, ये बी में हो जाएगा। कहाँ? बी में हो जाएगा। ओके, समझिए क्वेश्चन समझिए, क्योंकि 60 हम लोग निकाले एक सौ, दो सौ चालीस में से 60 लीटर क्या है? पानी है, तो जो बचेगा 240 में से 60 माइनस कीजिएगा तो 180 हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा? ग्लिसरीन हो जाएगा। तो सा-, ए, जो पानी और इसका 60 है डिवाइडेड बाई 180 का रेशियो हमें कितना दे दिया है? एक अनुपात वन अनुपात थ्री पहले दिया है, लेकिन जो दूसरा रेशियो है दो अनुपात थ्री है, और इसकी ये किसके केवल पानी में छेड़छाड़ नहीं, छेड़खा, ए, मतलब छे, छेड़ा है तो सिक्सटी और प्लस एक्स नया अनुपात हम लोग एक्स मान लेंगे क्योंकि पानी ही ऐड किया है, डिवाइडेड बाई एक्स और ग्लिसरीन तो सेम रहेगा, तो यहाँ से एक्स का वैल्यू नहीं निकाल सकते, दो बटे थ्री के बराबर होगा ना, तो एक्स का वैल्यू कितना साठ सेंटीमीटर क्यूब आ जाएगा। ओके, तो ऐसा क्वेश्चन आया है, आएगा, आता रहेगा। आज का जो लास्ट क्वेश्चन था यही था। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लेकिन आप लोगों को हम फिर से बता दें कि अगर आप लोगों ने ई बुक नहीं लिया है तो ले सकते हैं, इस नंबर पे पेमेंट कीजिए मात्र सेवेंटी रुपीज़ में, और ये नया पैटर्न पे आधारित ई बुक है, इसी नंबर पे आपको पेमेंट करना है। पेमेंट करने के बाद क्या करना है, आपको स्क्रीनशॉट इसी नंबर पे व्हाट्सअप करना है। ओके, तो मंगा सकते हैं। और हमारे चैनल पे नए हैं तो क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और अपने दोस्तों के बीच भी शेयर करना है ताकि उनका भी लाभ हो सके, आपका भी लाभ होता है और उनका भी हो सके। ओके, मिलते हैं नए वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।